नमस्कार, आप सभी को नए वर्ष की शुभकामनाएँ। इस हफ्ते agri कमोडिटीज़ यानी कृषि फसलों में किस तरह का रुझान देखने मिल सकता है, इसकी चर्चा करते हैं। शुरुआत एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में soyabean से करेंगे तो हमने देखा है कि soyabean में 6200 के करीब की क्लोजिंग आई है नियर मंथ के हिसाब से और 6000 के करीब के लो से एक रिवर्सल देखने मिला। तो शॉर्ट टर्म बेसिस ऐसा लगता है रिवर्सल जारी रहेगा और 6450 तक प्राइसेस जा सकती हैं अपसाइड में। लोअर साइड में 6000 का ही सपोर्ट देखने मिलेगा। उसी तरह रिफाइंड oil में भी एक रिकवरी पॉसिबल है, ग्यारह सौ पैंसठ के करीब की क्लोजिंग है। ऐसा लगता है कि 1190 तक प्राइसेस जा सकती हैं। वहीं अगर हम आ, मसाला कॉम्प्लेक्स की बात करें तो मसाला कॉम्प्लेक्स में हमने देखा कि हल्दी में इवेंचुअली एक शानदार तेज़ी देखने मिली और आ, साल का जो आखिरी कारोबारी दिन है वहाँ पर पाँच सौ रुपये की बढ़त के साथ नियर मंथ ने क्लोज़ दिया है और 9500 के ऊपर की क्लोजिंग आई है। ऐसा लगता है कि ये बढ़त जारी रहेगी और हम बहुत ही जल्द 9800 और उसके बाद 10250 तक के लक्ष्य भी देख पाएंगे। तो बाय ऑन डिप की सलाह होगी, इमीडिएट तौर पर 9250 का एक इमीडिएट सपोर्ट होगा। उसी प्रकार अगर हम जीरे की बात करें तो जीरे में भी तेज़ी जारी रह सकती है और 16600 तक के लेवल हमें शॉर्ट टर्म में देखने मिलेंगे। वहीं ग्वार सीड और ग्वार गम दोनों में भी खरीदारी की संभावना है और हमने देखा है कि ग्वार सीड में एटलीस्ट एक तेज़ी का रुझान देखने मिला है। करंट लेवल से करीबन डेढ़ सौ से दो सौ रुपये की और तेज़ी दिख सकती है, जबकि ग्वार गम में भी दस हज़ार सात सौ के करीब की क्लोजिंग आई है और ऐसा लगता है कि बहुत ही जल्द हम ग्यारह हज़ार से ग्यारह हज़ार एक सौ तक के लक्ष्य को छू पाएंगे। वहीं पर जो हमने पहले या पिछले हफ्तों में बिनौला खल की बात की थी कि तीन हज़ार के ऊपर के लेवल देख पाएंगे, तो हमने तीन हज़ार एक सौ के ऊपर की भी क्लोजिंग देखी है। तीन हज़ार का भी एक इमीडिएट सपोर्ट है और ऐसा लगता है कि एक हफ्ते से दस सेशंस में हम तीन हज़ार दो सौ पचास के ऊपर के लेवल देख पाएंगे, तो एक नई रिसेंट हाई देखने मिल सकती है। वहीं पर एम सिक्स कॉटन में भी नया हाई दिख गया है, चौंतीस हज़ार दो सौ का जो लक्ष्य था वो हासिल हो चुका है। तैंतीस हज़ार पाँच सौ से छः सौ तक का एक करेक्शन देखने मिल सकता है, लेकिन वहाँ पर से दोबारा तेज़ी की संभावना बनती है। तो पूरे ही agri कॉम्प्लेक्स या कृषि फसलों के कॉम्प्लेक्स में ऐसा लगता है कि तेज़ी लौटी है और ये तेज़ी टिकाऊ हो सकती है। तो ये था एक जायज़ा कि अगले हफ्ते कृषि फसलों में क्या रुझान रह सकता है। धन्यवाद।